ये मेरे साथ वाकई हुआ, मैंने अपनी पत्नी से कभी उनकी जाती नहीं पूछी, मैंने खुद को हर ढांचे से अलग कर लिया है, मैं किसी भी ढांचे में नहीं हूँ, तो मैंने उनकी जाती भी नहीं पूछी, तो मैंने बस सभी को बता दिया कि मैंने शादी कर ली है, वो ताकि जब intercast marriage की बात आए, तो लोग आज भी पुराने खयालों के हैं, और वी एक ऐसी लकीर खीज देते हैं, जिसे बच्चे पार नहीं कर पाते, क्या ऐसा सिर्फ समाज के डर की वज़ा से है, जैसा की कहा जाता है, सबसे बड़ा रोग, क्या कहेंगे लोग, तो युवा ह होने के नाते हम माता पिता को मनाने के लिए क्या कर सकते हैं, ताकि उन्हें इस सामाजिक डर से बाहर ला पाएं, देखिए, डर शायद सिर्फ इस बारे में ना हो, कि कोई क्या कहेगा, हमें जाती व्यवस्ता को समझना होगा, कि वो है क्या, इस से पहले कि मैं ये कहूँ, मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें कि मैंने कभी किसी से ये नहीं पूछा कि आपकी जाती क्या है क्योंकि ये बात कभी मेरे मन में आती ही नहीं है तो मैं intercast marriage के खिलाफ हूँ क्योंकि अब कोई ये एक line लेकर मुझे मुसीबत में डाल देगा लेकिन मैं ऐसा करता रहता हूँ क्योंकि ये ही उदेश है मैं intercast marriage के खिलाफ हूँ क्योंकि सबसे पहले आप खुद को एक जाती का मानते ही क्यों है और फिर दूसरी जाती से जुड़ना चाहते है जब मैं योवा था अगर मुझे किसी से शादी करनी है तो मुझे जाती की परवा ही नहीं थी मैंने कभी नहीं पूछा ये मेरे साथ वाकई हुआ मैंने अपनी पतनी से कभी नहीं पूछा कि उनकी जाती क्या है मैं बस एक दिन घर आया और पिता जी से बोला मैं इस लड़की से शादी कर रहा हूँ वे बोले वो कौन है मैंने उनका नाम बताया मुझे सिर्व उनका पेट नेम पता था उनका पूरा नाम भी नहीं पता था क्यूंकि मैं उन्हें वही बुलाता था फिर उन्होंने पूछा उसके पिता कौन है मैंने कहा मुझे नहीं पता वे बोले क्या, तुम्हें पिता का नाम नहीं पता और तुम उससे शादी कर लोगे मैंने कहा मैं बस इस लड़की से शादी करना चाहता हूँ मुझे उनके पिता से शादी नहीं करनी ना ही उनकी संपत्ती से, ना खांदान से मैं बस लड़की से शादी करना चाहता हूँ वो किस जाती की हैं? मैंने कहा मुझे नहीं पता क्या तुम उनकी जाती भी नहीं जानते? मैंने कहा मुझे नहीं पता क्योंकि जो लोगों ने मुझे बताया है उसके अलावा मुझे खुद अपनी जाती कहीं महसूस नहीं होती मैंने खुद को हर धांचे से अलग कर लिया है मैं किसी भी धांचे में नहीं हूँ तो मैंने उनकी जाती भी नहीं पूछी तो मैंने बस अपनी पत्नी से कह दिया कि तुम मेरी पत्नी हो बस वो बोली बस ऐसे ही, कोई गवा नहीं, कोई व्यवस्ता नहीं, फूल माला भी नहीं मैंने कहा देखो, कोई भी गवा, मुझ पर कोई बात नहीं थोप सकता जब मैं कुछ कहता हूँ, तो बस, मैं उससे पीछे नहीं हटूँगा मैंने कहे दिया, तुम मेरी पतनी हो, बस हो गया, तो मैंने आकर सभी को बता दिया, कि मैंने शादी कर ली है वे बोले कब, कहां, कैसे, आप उसकी चिंता ना करें, ये मेरी पतनी है, बात खत्न तो मैं कह रहा हूँ, कि आप खुद को एक जाती का क्यूं मानते हैं, और फिर दूसरी जाती से जुड़ना चाहते हैं जरूरी नहीं है, लेकिन एक सामाजिक स्थिती की वज़े से, इस देश में, जाती व्यवस्था लंबे समय से इसलिए मौजूद है, क्योंकि कौशल सिखाने का यही एक मात्र तरीका था मान लीजिए, आपके पिता सुनार हैं, वे आपकी शादी एक अन्य सुनार से ही करेंगे क्योंकि बच्पन से आपने सुनार की मदद की हैं, आप जानते हैं कि ये काम कैसे किया जाता है मान लीजिए वे आपकी शादी लोहार से करा देते हैं तो आप उस घर में जाकर परिशान हो जाएंगे और आप उस बारे में कुछ नहीं जानते क्योंकि ग्यान सिर्फ परिवार के जरीए ही दिया जाता था आज हम नहीं जानते कि इनके पिता क्या करते हैं पर ये इंजिनेर बन गए हैं हम नहीं जानते कि आपके पिता क्या करते हैं पर आप बायालोजी के शेत्र में हैं क्यूंकि हमारे पास संस्थाएं हैं जो शिक्षा देती हैं जब वो संस्थाएं नहीं थी और सिर्फ परिवार में शिक्षा मिलती थी तब हम उसे बिगाड़ना नहीं चाहते थे तो हमने वो बनाए रखा आप उसकी कोई जरुवत नहीं है जाती विवस्था के एक हिस्से का अब कोई मतलब नहीं है लोगों के जाती से जुड़े रहने का एक और कारण ये है कि देश में कोई सामाजिक सुरक्षा नहीं है अगर कल आपके जीवन में कुछ गलत हो जाए आपने किसी आजनवी लड़के से शादी कर ली और आपके जीवन में कुछ गलत हो गया आप वीमार हो गया, वो बीमार हो गया, दुरगटना हो गया कुछ हो गया. अब आप सिर्फ अपनी जाती वालों से मदद मांग सकते हैं. आप किसी और के दरवाजे पर दस्तक देंगे, तो वो अपना दरवाजा नहीं खोलेंगे. आपको अपनी जाती के पास जाना होगा. अगर आप कहेंगे मैं इस जाती अगर कुछ गलत हो, तो कोई आपके मदद नहीं करेगा. तो ये सामाजिक सुरक्षा का सिस्टम है. इसकी चिंता मत कीजिए कि इंटर कास्ट मैरेज से जाती खत्म हो जाएंगी. अगर आप एक उचित सारवजनिक सामाजिक सुरक्षा सिस्टम बनाएं, तो जातियां स्वभ भाविक रूप से गायब हो जाएंगी. किसी को उन्हें मिटाना नहीं पड़ेगा, वो बस गायब हो जाएंगी.